वैसे तो क्रिकेट को अनिश्चितताओं का खेल कहा जाता है यहां कब क्या हो जाए कुछ कहा नहीं जा सकता लेकिन कभी कुछ ऐसा हो जाता है जो इतिहास के पन्नों में दर्ज हो जाता है कहते हैं ना कि इतिहास खुद को दोहराता है वैसा ही कुछ टीम इंडिया के धुमधार बनलेबाज युवराज सिह के साथ हो रहा है बात 2008 टी-20 वर्ल्ड कप की है जब इंगलेंड के खिलाफ इस खिलाडी ने एक ओवर में छे च्छके लगाकर वेश्व क्रिकेट में खलबली मचा दी थी आज उस बात को लगभग आठ साल हो गए हैं और इन आठ सालों में इस जबाज खिलाडी ने कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी से जंग जीत कर क्रिकेट में दोबारा वापसी की है लेकिन बल्ले की धार जस की तस है युवराज ने एक बार फिर अपनी इसी क्षमता का परिचेप सेयद मुश्ताक अली टी ट्वाइंटी ट्रफी के दोरान मद्धिक्षत्र के खिले गए एक मैच में दिया मद्धिक्षत्र ने पहले बल्ले बाजी करते हुए निर्धारित 20 ओवर में 7 विकेट के नुकसान पर 177 रन का चुनोती पूर्ण स्कोर खड़ा किया लक्ष का पीछा करते हुए उत्तर क्षत्र के टीम 20 ओवरों में 6 विकेट के नुकसान पर 163 रन ही बना सकी और मैच चार रनों से हार गई इस मैच में यूवी ने मातर 20 गिंदों में 4 चक्के उड़ाते हुए 33 रन ठोके इन में से तीन चक्के उन्होंने लगातार गिंदों पर जड़े बेसक उत्तर उक्षत्र की टीम लक्ष से चार रन दूर रह गई हो लेकिन यूवराज ने अपनी बल्ले बाजी से साबित कर दिया कि उनके बल्ले में भी धार अभी बाकी है NMF News की डिपोर्ट